बदोई जले के महराजा बलवन्त सिंग अस्पताल में काम करने के एवज में एक महिला से लड़की और 10,000 रुपाए मांगने के मामले में डियम ने जाच के आदेश दिये हैं आरोप सुपरवाईजर और अस्पताल में एक बावू पर लगाया गया है इस मामले में अपना अदल एसके जलाध्यक्ष डियम सिंग ने कारवाई नहीं होने पर धरना देनी की चेतावनी दी है दर असल पूरा मामला ये है कि सुरियावा थानाशेतर के तुलापुर बहरत दुरान निवासी सुशीला देवी नामक पचपन वर्षिये महिला MBS अस्पताल में एक कारेदाई संस्था के माध्यम से सफाईक अर्मी का काम करती थी उन्हें 5000 रुपए मान दे मिलता था पिछले दिनों उन्हें ये है कहकर नौकरी से हटा दिया गया था कि दो माहबाद फिर रख लिया जाएगा महिला का आरूप है कि वह दोबारा काम के लिए आई तो सुपरवाईजर और अस्पताल के एक बाबू ने 10,000 और एक लड़की की व्यवस्ता की दिमांड की महिला ने मामली की शिकायत दिम से की दिम ने अस दिम को जाँच सौपते हुए एक सबता हमें रिपोर्ट मांगी है और इस मामले में बड़ी बात तो यह है कि यह पूरा मामला आउट्सूर्सिंग के कर्मचारी से जुड़ा हुआ है लखनव के कंपनी ठेके पर कर्मचार के नुक्ति करती है बहराल स्वास्त महकमे के साथी लखनव की कंपनी जाच के घेरे में आ गई है शाब आपको चुछा लगाना इतना नीचे का है डिलेवरी रूम से लेके कमरे तक यहां से वहां तक पूरा पोचाने जाटिना इतना दिन आपने काम किया पैसा उसे मिशाए चार मैंने किया साथ एक बार चेख मिला था एक पास चार एक प्रमिला जब छोड़ें हैं अधिकार को भूल गया हैं अपने अधिकार को भूल गया हैं और ये वर्तमान में चिकित्सक धर्म नहीं निभा रहे हैं ये भग्षक बन गये हैं देसे मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ और जनपद प्रसासन को यह मैं पता देना चाहता हूँ कि एक सप्ता के अंदर यदि इन चिकित्सकों पे इन कर्मचारियों पे विसेश कारेव नहीं किया गया तो मैं संगठन की ओर से मैं प्रसासन की विरुद्ध धर्में पर बैठोंगा और इस विसे को संग्यान में मैं डालूंगा जल्दी लेटर लिखता हूँ माननिमोख्यमंत्री जी को और केंद्री मंत्री बहन अनुपिया पटेल जी को भी मैं आवगत करा कर दो